हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल। मैं सार्थक शुक्ला आप सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel study with shipra Tire पर। दोस्तों, पेन और कॉपी उठा लीजिए क्योंकि आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं मैथ्स के कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो कि मैंने आपको कल पहले होमवर्क में जो दिए थे वो सॉल्व करेंगे, उसके बाद में आज जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो लेंगे। तो होमवर्क का सबसे पहला सवाल था, when 316 is divided by a, the remainder remains 4, find the two digit largest value of a. Hindi में क्वेश्चन था, ए 316 को विभाजित करता है और 4 शेष बचता है, पूर्ण विराम, ए का दो अंकों का सबसे बड़ा मान क्या होगा? ठीक है, तो हमने क्या किया था दोस्तों, सबसे पहले हमने किया था कि जिसने भी पहले की क्लास नहीं देखी दोस्तों वो जरूर देख लेना, नहीं तो ये होमवर्क का क्वेश्चन है, आपको समझ में ना आए कि कैसे किया। ठीक है, फिर भी मैं आपको डिटेल में समझा देता हूँ। सबसे पहले तो हम जैसा क्वेश्चन में लिखा है वो लिख देते हैं कि 316 को ए से विभाजित करने पर शेष कितना बचता है, 4 बचता है। यहां पर कितने अंक की वैल्यू होनी चाहिए, 2 अंक की वैल्यू होनी चाहिए। ये साफ-साफ बोला गया है क्वेश्चन में कि 2 अंकों का सबसे बड़ा मान क्या होगा, जिसको 316 से डिवाइड करें तो 4 बचेगा। तो मैंने आपसे बोला था कि 316 को सबसे पहले क्या करना चाहिए, हमें 316 में से क्या घटा देना चाहिए, 4, जो बचता है उसे घटा दो। ठीक है, अब आपके पास कितना बचा 316 में से, 316 में से जब आप इसको घटाओगे तो आपके पास बचा 312। ठीक है, अब मैंने आपसे बोला था कि ऑप्शन में क्या देखना है, हमें सबसे बड़ा बोला था ना, तो सबसे बड़ा देखते हैं। तो इसमें सबसे बड़ा क्या है, 82। जब आप इसे 82 से डिवाइड करेंगे तो यह 82 से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया था कि इसको कैसे करना है। ठीक है, पहले वाली क्लास आप जरूर देख लेना जिन भी बच्चों ने नहीं देखी है। अब हम 78 से इसको डिवाइड करेंगे तो जी हाँ दोस्तों, 78 फोर जा, ठीक है, फोर एट जा थर्टी टू, थ्री, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट और थ्री थर्टी वन, या तीन सौ बारह आ रहा है दोस्तों। इसका मतलब 74 आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, 78, ठीक है, 78 आंसर जो है बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ठीक है फ्रेंड्स, अब दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो होमवर्क का था। By which number 77 power 13 minus 1 power 13 is exactly divisible. ठीक है, 77 की घात 13 घटाना है 1 की घात 13 किस संख्या से पूर्णतः विभाजित है। तो अब हमें क्या करना है दोस्तों, मैंने आपको बताया था जब घात समान हो तो क्या करते हैं, वह संख्या x minus Y से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। यानी कि क्या, आपको सीधे 77 माइनस 1 करना है, यानी कि बचा 76। अब आपको ये देखना है कि ये 76 किससे डिवाइड होता है।
तो फोर्टीन फाइव ज़ा तो सेवेंटी होता है, तो ये तो हो नहीं सकता। अब आगे देखें तो दोस्तों नाइनटीन से, तो नाइनटीन फोर ज़ा, तो बिल्कुल सही, नाइनटीन फोर ज़ा कितना होता है दोस्तों, सेवेंटी सिक्स, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री हासिल लेंगे दोस्तों, तीन हासिल में लेंगे, चार एकम चार और तीन सात, यानी कि उन्नीस जो है आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। जिसने भी दोस्तों पहले की क्लास नहीं देखी है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ पहले की क्लास देखने के लिए फ्रेंड्स, क्योंकि उसमें बहुत डिटेल में समझाया है मैंने। ये होमवर्क के क्वेश्चन थे इसलिए मैंने आपको तुरंत समझा दिया ताकि जिन बच्चों को नहीं आया उनको ये चीज़ समझ में आ जाए। ठीक है, चलिए हम आज के क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, if five four three two star seven is divisible by nine then the digit at the place of star is. Hindi में क्वेश्चन है, यदि पाँच चार तीन दो स्टार सात नौ से विभाजित हो तो स्टार के स्थान पर जो अंक होगा वह क्या होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा था। अब Divisibility Rule की पूरी क्लास बनाई है दोस्तों, मैंने पहले भी बताया है, जिसने भी पूरी क्लास देख ली होगी उसको ये चीज सॉल्व करने के लिए कोई बड़ी दिक्कत नहीं जाएगी। अब आपको बताना है कि डिविजिबिलिटी का रूल क्या बोलता है नौ का। नौ का नियम ये बोलता है कि सभी संख्याओं को जोड़ना है, तो सभी संख्याओं को जोड़ना है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो संख्या है उनको जोड़ देते हैं, पाँच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो प्लस सात। ठीक है, अब स्टार अभी छोड़ दिया मैंने। ठीक है, अभी हम जब इनको प्लस करेंगे तो पाँच चार नौ तीन बारह और दो चौदह और सात इक्कीस। अब आपको इक्कीस में स्टार की जगह पे इतना प्लस करना है कि वो संख्या नौ से विभाजित हो जाए। तो नाइन का हम अगर टेबल पढ़ें तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, अब नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, यानी कि अब सीधी सी बात है कि इक्कीस में कितना प्लस करें कि सत्ताईस आ जाए, तो छः, तो स्टार की जगह पे क्या आ जाएगा छः। ठीक है, तो ये हो जाएगा सत्ताईस जो कि नौ से विभाजित हो जाएगा, यानी कि हमारे पास आंसर क्या आ गया छः। ठीक है, Divisibility Rule बहुत आसान है दोस्तों, एक से लेकर ग्यारह तक के हैं। अगर आपने वो पढ़ लिया तो ये क्वेश्चंस को सॉल्व करना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। अब, अब हम इसे रीचेक कर लेते हैं दोस्तों कि क्या हमारा आंसर सही तो है ना। तो हम स्टार की जगह पे क्या ले लेंगे छह, तो पांच प्लस चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह और दो चौदह, चौदह और छह बीस, बीस और सात सत्ताईस, सत्ताईस और नौ का रूल बोलता है कि इसको नौ से डिवाइड होना चाहिए, नौ एकम नौ, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि छह जो हमारा आंसर स्टार की जगह पे ये बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए अगला सवाल क्या बोल रहा है दोस्तों देखते हैं। अगला सवाल है the least number which must be added to six seven zero nine to make it exactly divisible by nine is. Hindi में क्वेश्चन है, वह सबसे छोटी संख्या जिसे छः सात शून्य नौ में जोड़ने पर योगफल नौ से विभाजित हो होता होगा तो वो संख्या कौन सी होगी आपसे ये पूछ रहा है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वही दोस्तों डिविजिबिलिटी का रूल, नौ का क्या बोलता है, नौ का नियम क्या बोलता है, नौ का नियम बोलता है कि सभी संख्याओं को प्लस किया जाए। तो सभी संख्याओं को प्लस करें तो छह और सात तेरह, तेरह और नौ बाईस। अब नौ का नियम क्या बोलता है कि बाईस में कितनी संख्या प्लस करे कि वो नौ से विभाजित हो जाए। तो अभी हमने पढ़ा था नौ तिया सत्ताईस होता है, तो बाईस में पांच संख्या प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, पांच अंक प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा सत्ताईस, जो कि नौ से विभाजित हो जाएगा। यानी कि हमारा आंसर क्या हो गया दोस्तों, पांच। ठीक है, सबसे आसान सवाल थे दोस्तों ये। अब इसका जो हम क्रॉस चेक कर सकते हैं कि भैया इसमें पांच जोड़ दें, यानी कि छः सात शून्य नौ में पांच जोड़ दें तो ये हो जाएगा नौ और चौदह, इधर साइड सात, इधर छः। ठीक है, हम देख लेते हैं क्या ये संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित है या नहीं। ठीक है, तो अपन इसको चेक करेंगे दोस्तों, तो नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, नौ सत्ते तिरसठ, बच्चे का इकतालीस आपके पास में। फिर उसके बाद आप इसको सॉल्व करेंगे तो नौ चौक छत्तीस, ये आ जाएगा पाँच और ये हो जाएगा चौपन, तो फिर आप करेंगे नौ छंग चौपन, यानी कि नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर। ठीक है, ये यानी कि ये पूरी तरीके से विभाजित हो रहा है, यानी कि पांच संख्या अगर हम इसमें जोड़ें किसमें, छः सात शून्य नौ में, तो ये नौ से पूरी तरह विभाजित हो जाएगा। होमवर्क का सवाल है दोस्तों आपका, if eight nine seven star one two is divisible by eight. अब यहाँ पर आपको आठ का नियम पता होना चाहिए, डिविजिबिलिटी का जो नियम आठ का है, ठीक है, इसलिए आप पहले क्लास देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दिए दोस्तों Divisibility Rule की, वो जरूर देख लें आप, ठीक है। Then the digit at place of star is, यदि आठ नौ सात स्टार एक दो आठ से विभाजित हो तो स्टार के स्थान पर जो अंक होगा वह है, ऑप्शन है दोस्तों चार पाँच शून्य आठ, ठीक है। अगला सवाल है, the least number which must be subtracted from दो पाँच चार नौ यानी कि two five four nine to make it exactly divisible by three is. Hindi में क्वेश्चन है, वह सबसे छोटी संख्या जिसे दो पाँच चार नौ से में घटाने पर, दोस्तों अभी जो आपने क्वेश्चन किया है वो जोड़ने वाला किया है और यहाँ पर घटाने का दिया है, इसलिए कमेंट्स बॉक्स में जब आप आंसर दें तो थोड़ा ध्यान से सॉल्व करके दीजिएगा, ठीक है। दो पाँच चार नौ में घटाने पर योगफल तीन से विभाजित हो तो वो संख्या क्या होगी, ठीक है। तो आपको तीन का नियम भी पता होना चाहिए, ठीक है। अब जो भी क्लास देख लेगा दोस्तों उसको ये सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं जाएगी, ठीक है। अब उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा, उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, आगे शेयर कीजिएगा और वैकेंसीज और पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी के लिए shipra Tire चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि सारे नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you friends, जय श्री महाकाल।